Hi everyone and you welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोगों के लिए पनीर से बनने वाले एक बहुत ही मज़ेदार snacks की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसको कि बनाना भी बहुत आसान है, साथ ही साथ ये हर किसी को पसंद आएगा। तो बिना किसी देरी के इस रेसिपी को हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर एक मिक्सिंग बाउल लेंगे और उसमें हम डाल देंगे एक कप मैदा, साथ में जाएगा एक टीस्पून चीनी, थोड़ा सा salt as per the taste और टू टीस्पून जितना रिफाइंड ऑयल हम यहाँ पर डाल देंगे। अब इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है सो that कि जो ऑयल है वो आटे में अच्छे से मिल जाए। उसके बाद मैंने यहाँ पर लिया हुआ है एक चौथाई कप जितना दही, और ये दही बिल्कुल भी खट्टा नहीं होना चाहिए और दही को भी इसके साथ हमें मिक्स कर लेना है। नेक्स्ट, जिस कप से मैंने मैदा मेजर किया था उसी कप से मैंने एक कप जितना दूध लिया है और थोड़ा थोड़ा करके इस दूध को मिलाएंगे। अभी यहाँ पर मैंने सिर्फ आधा दूध मिलाया है और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे सो that कि इसमें एक स्मूथ बैटर बन जाए और इसमें कोई भी लम्स ना रहे, यानी कि गुठलियाँ ना रहें। अब जो बाकी का बचा हुआ दूध है उसको भी हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें ऐड कर देंगे। तो ये देखिए, ये कुछ इस तरीके से एकदम एक स्मूथ बैटर हमारा बन जाएगा। इसमें कोई भी गुठलियाँ नहीं है, बिल्कुल भी लम्स नहीं है और ये इसकी कंसिस्टेंसी रहेगी, इस तरीके का ये पतला बैटर रहेगा। तो यहाँ पर ये बैटर हमारा बन कर के रेडी हो गया है। अब यहाँ पर हमने कुछ सब्जियाँ ली हैं, छः से सात फ्रेंच बीन्स है, एक मीडियम साइज़ का प्याज, एक गाजर और एक शिमला मिर्च। अब इन सारी सब्जियों को हमने एक चॉपर में डाल के चॉप कर लेना है। और अब नेक्स्ट हम एक पैन रखेंगे मीडियम फ्लेम पर और उसमें मैंने डाला है थ्री टीस्पून जितना ऑयल। इन सारी चॉप्ड सब्जियों को हमने इसमें डाल करके भून लेना है और अच्छे से भूनना है जब तक कि सब्जियों का सारा पानी ख़त्म ना हो जाए, क्योंकि सब्जियां अगर गीली रह जाएंगी तो स्टफिंग करने में जो हम बनाएंगे उसके पार्सल्स वो एकदम सॉफ्ट हो जाएंगे, वो क्रिस्पी नहीं रहेंगे। नेक्स्ट इसमें ऐड कर देंगे एक सौ पचास ग्राम्स जितना पनीर, और पनीर को मैंने बहुत छोटे छोटे क्यूब्स में काट लिया है। Then add करेंगे some salt as per the taste. साथ में जाएगा एक चौथाई टीस्पून जितना हल्दी पाउडर, तीन चौथाई टीस्पून जितना धनिया पाउडर, आधा टीस्पून गरम मसाला और आधा टीस्पून जितना आमचूर पाउडर और आधा टीस्पून जितना लाल मिर्ची पाउडर। अब इन सारी चीज़ों को हमें डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेना है और फ्लेम को अभी भी हम लो टू मीडियम के बीच में रखेंगे सो that कि जो मसाले हैं वो ना जलें। तो यहाँ पर ये जो मसाले हैं वो इसके साथ अच्छे से मिक्स हो गए हैं और हमने इसको अच्छे से तीन से चार मिनट तक भून लिया है। अब नेक्स्ट हम यहाँ पर डाल देंगे दो टेबलस्पून जितना टमाटो केचप, और केचप डालने के बाद इसको एक से दो मिनट के लिए और हमें भून लेना है। उसके बाद गैस को ऑफ कर देंगे और मिक्स को हमें ठंडा हो जाने देना है। जब मिक्स ये ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम यहाँ पर ऐड कर देंगे थोड़ा सा चीज़। यहाँ पर मैं मोज़रेला चीज़ ऐड कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं ऐड किए, ये आप पर डिपेंड करेगा कि इसको डालना है या नहीं डालना है। अब नेक्स्ट हम पार्सल के लिए कवर बनाएंगे, तो उसके लिए मैंने एक नॉनस्टिक पैन रखा हुआ है बिल्कुल लो फ्लेम पर, उसमें मैंने कोई भी ऑयल वगैरह नहीं लगाया है और यहाँ पर दो लैडल भर करके मैंने इसका मिक्स डाला हुआ है और इसको इस तरीके से फैला लेंगे।
पैन को घुमाते हुए, और थोड़ा सा अगर कुछ रह जाएगा साइड से तो आप लैडल से वापस से डाल सकते हैं। जब ऊपर का सरफेस इसका सूख जाएगा तो हमें क्या करना है, बिल्कुल हल्के हाथ से इसको उठाना है। और ये देखिए यह हाथों की हेल्प से अच्छे से उठ जाता है और इसको हमें पलट देना है। अब जो साइड सिक गई है उस पर हमने जो पनीर का मिक्स प्रिपेयर किया हुआ था वो हम इसमें लगा लेंगे। और जैसे हम पार्सल बनाते हैं ना, बस सेम उसी तरीके से हमें इसको कवर करना है। इसमें कोई भी पानी वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये स्टेप हमें जल्दी करना पड़ेगा सो that कि जो कवर है वो इस तरीके से आपस में चिपक जाए। और उसके बाद बस इसको इस तरीके से दबाएंगे तो ये अच्छे से आपस में चिपक जाएगा और उसके बाद हमें इसको पलट देना है। अब यहाँ पर हमें क्या करना है कि थोड़ा सा हम ऑयल लगाएंगे दोनों तरफ और उसको हमें सेक लेना है। तो यहाँ पर पहले हम थोड़ा सा ऑयल डाल देते हैं और ये वाली जो साइड है जो नीचे वाली, इसको इस तरीके से रोटेट करेंगे तो इधर ऑयल लग जाएगा और अच्छे से इसको सिक जाने देना है और फिर हमें इसको पलट लेना है। तो यहाँ पर ये दूसरी वाली भी साइड हमें इसी तरीके से बिल्कुल अच्छे से सेक लेनी है। एंड ये देखिए इसका जो कलर है वो बहुत अच्छा आता है क्योंकि हमने इसमें दूध का यूज़ किया है, इसी की वजह से इस तरीके का कलर आता है। तो यहाँ पर हमारे पार्सल्स बन करके रेडी हो गए हैं और चलिए अब हम इसको प्लेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपने देखा कि ये पार्सल्स को बनाना कितना इजी था, फटाफट से बन करके रेडी हो गए। और आप चाहें तो इसको बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं या फिर इवनिंग snacks में बना लीजिए या फिर पार्टी snacks के लिए भी आप इसको बना सकते हैं। और अब मैं आपको इसको दिखा देती हूँ कि कैसा बना हुआ है। ऊपर से काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी है अगर आप इसको गरम-गरम खाएंगे, और ठंडा अगर हो जाएगा तो थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा ऊपर से भी। और अंदर से देखिए तोड़ने में एकदम सॉफ्ट है एंड स्टफिंग भी बिल्कुल अच्छे से इसमें भरी हुई है। और अगर आप थोड़े से हेल्दी ऑप्शन में जाना चाहते हैं तो आप इसको मैदे के बजाय आटे से भी बना सकते हैं, बस थोड़ा सा कलर और टेस्ट का अंतर आएगा। सो I hope कि आज की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई होगी और इसको बनाइएगा ज़रूर से और मुझे बताना मत भूलिएगा कि ये कैसी बनी है। Till then stay blessed, keep watching my videos and bye bye from me.